डीजे सर कोचिंग क्लासेस पर मैं आपका स्वागत करता हूं, वेलकम करता हूं। और हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो साइंस का टॉपिक है, रक्त परिसंचरण तंत्र। इसका फर्स्ट भाग मैंने आपको पढ़ा दिया है और आज हमारा इसका सेकंड भाग स्टार्ट होगा। जिसने फर्स्ट वाला भाग नहीं देखा है वो डीजे सर कोचिंग क्लासेस पर जाकर, प्ले लिस्ट पर जाकर फर्स्ट भाग को जरूर देखें। इससे क्या कि आपको आगे की चीज़ें समझ में आएगी। तो आज की हम क्लास स्टार्ट करते हैं और आज की क्लास में रक्त परिसंचरण तंत्र का भाग टू है। सबसे पहले हम बात करते हैं रक्त का क्रम। रक्त का क्रम, इसमें हम क्या पढ़ेंगे? इसमें होगा हमारा रक्त, इसमें होगा रक्त, इसमें होगा हमारा शुद्ध रक्त का परिसंचरण का क्रम। तो हमारा सबसे पहले फेफड़ों से रक्त को ऑक्सीजन मिल जाती, तो रक्त के साथ ऑक्सीजन मिल जाती, तो रक्त शुद्ध हो जाता है। फेफड़ों से रक्त को कौन लेता है? तो सिरा। और ये कौन सा सिरा है? ये है Pulmonary सिरा। फिर हमारा जो रक्त होता है वो चला जाता है बायां आलिंद में, बायां आलिंद में। फिर हमारा रक्त चला जाता है बायां नीले में, बायां नीले में। फिर हमारे रक्त को ले जाती है वो होती है धमनी, और हमारे शरीर के विभिन्न भागों तक ऑक्सीजन पहुंच जाती। ये शुद्ध रक्त का परिसंचरण का क्रम है। ऐसे हमारा रक्त फेफड़ों, फेफड़ों में रक्त में ऑक्सीजन मिल जाती, वहां से जो सिरा होता है उस सिरे का जो नाम है वो Pulmonary, फिर वहां से बाएं आलिंद में प्रवेश करता है, फिर वहां से बाएं निलय में प्रवेश करता है, फिर वहां से धमनी, और धमनी से रक्त शरीर के विभिन्न अंगों तक पहुंच जाता है और हमारी बॉडी को ऑक्सीजन मिल जाती है। अब हम इसका सेकेंड क्रम देखते हैं। इसका सेकेंड क्रम देखते हैं।
हमारी बॉडी के अंदर CO2 gas मतलब कार्बन डाइऑक्साइड गैस का निर्माण होता है, जो हमारा शरीर उसको बाहर निकालता है। तो हम अशुद्ध रक्त परिसंचरण की बात करते हैं। तो यहां से हमारा शरीर अब रक्त के साथ, अब रक्त के साथ CO2 gas मिल जाए, रक्त अशुद्ध हो जाता है। तो यहाँ से रक्त चलता है तो शरीर से सिरा लाता है, सिरा के बाद ये हमारे हृदय में प्रवेश करता है। ये हमारा दायां आलिंद, दायां आलिंद के बाद दायां निलय, और दायां निलय के बाद धमनी। ये कौन सी धमनी है, ये धमनी कौन सी है? तो ये है Pulmonary धमनी। कौन सी है? Pulmonary. और इसके बाद हमारा रक्त फेफड़ों में पहुंच जाता है। मेरे साथियों, रक्त का ये क्रम हमारे शरीर में चलता रहता है। आपको दोनों क्रम अच्छी तरह से समझ में आए होंगे। या शुद्ध रक्त परिसंचरण है और वो शुद्ध रक्त परिसंचरण था। जिसने मेरी पहली फर्स्ट वीडियो देखी होगी उसको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर Pulmonary धमनी क्या है और Pulmonary सिरा क्या है। आगे चलते हैं हम, आगे बात। यहाँ पर हम थोड़ी सी सिरा और धमनी की जानकारी। तो सिरा, सिराओं में हमेशा शुद्ध रक्त प्रवाहित होता है। अशुद्ध रक्त कौन सा है? अशुद्ध रक्त। सिराओं में हमेशा अशुद्ध रक्त प्रवाहित होता है। लेकिन साथियों एक इसमें अपवाद।
एक इसमें क्या है, अपवाद है। एकमात्र हमारी बॉडी के अंदर ऐसा सिरा है, वो सिरा है Pulmonary, Pulmonary. इसमें क्या है, शुद्ध Pulmonary सिरा। इसमें क्या है, शुद्ध रक्त प्रवाहित होता है। अब हम बात कर लेते हैं धमनी की, बात कर लेते हैं हम धमनी। धमनी में हमेशा शुद्ध रक्त प्रवाहित होता है। इसमें भी एक अपवाद है और वो अपवाद है, वो अपवाद है Pulmonary. इसमें, इसमें अशुद्ध रक्त, अशुद्ध रक्त प्रवाहित होता है। यह आपको ध्यान देना। तो हमने सिरा और धमनी के बारे में भी देखे, इनमें जो अपवाद है उनकी भी मैंने आप लोगों से बात पर आपको ध्यान देना है। अशुद्ध है, ये शुद्ध है, ये Pulmonary सिरा है और ये Pulmonary धमनी। अब हम आगे थोड़ा सी बात और कर लेते हैं। आपको वीडियो अच्छी लगी है, आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के पास इसको शेयर कर सकते हैं, जिससे कि हमको भी मोटिवेट मिलता रहता है और हम भी आपके लिए करते रहें। तो हम बात कर लेते हैं शुद्ध रक्त की। शुद्ध रक्त उसे कहते हैं इसमें रक्त के साथ ऑक्सीजन होती है, होती है ऑक्सीजन होती है। इस रक्त का जो रंग होगा वो हमको लाल दिखाई देगा। अब हम बात कर लेते हैं अशुद्ध रक्त की, तो रक्त के साथ CO2 के, इसका जो रंग होगा वो मेरे साथियों नीला होगा। तो इससे आपको पता चलेगा कौन सा शुद्ध रक्त है और कौन सा अशुद्ध रक्त है। आगे की क्लास में हमारा भाग तीसरा आपको उपलब्ध कराया जाएगा। आज इतना ही, मैं आप लोगों से अलविदा लेता हूँ। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों, लाइक करें और कमेंट में आपके विचार हमको बताएं, जिससे क्या कि हमको भी मोटिवेट मिलता रहता है और आपके लिए और भी हम मेहनत कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।